यहाँ पे हमसे किसी ने क्वेश्चन पूछा है, उनकी टॉय की रिटेल दुकान है, क्या वो अपने बिजनेस को एक ब्रांड बना सकते हैं? एक कंपनी है आर्चीज, नाम तो सबने सुना होगा, वो भी यही काम करती है। क्या वो ब्रांड है? बिल्कुल है। क्या वो अपने प्रोडक्ट्स खुद बनाती है? नहीं, वो आउटसोर्स करती है। बहुत सारी चीज़ें चाइना से आती है। तो क्या हम भी कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो। अब चाइना की बात नहीं करके चलता क्योंकि अभी मेक इन इंडिया ज़्यादा चल रहा है और चाइना के साथ बहुत सारा बवाल चल रहा है। आपको अपना प्रोडक्ट को प्रोक्योर कराना पड़ेगा कहीं ना कहीं से, कहीं से मैन्युफैक्चरर से बनवाओ, अपने आप को वाइट लेबल कराओ, मतलब अपना ब्रांड लगाओ उसके ऊपर, और अपने ब्रांड की बहुत अच्छे तरीके से marketing करो। marketing करोगे तभी कस्टमर आपके पास खींचा चला जाएगा। अब यहाँ पे अपने को दो तीन चीज़ों का ध्यान देना है। क्या ध्यान देना है? हमारी पैकेजिंग अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि पेरेंट्स जब आते हैं ना, उनको जो टॉयज़ लेने वाले हैं वो वो ही है, पेरेंट्स ही है। बच्चों को दिखाई देगा और पेरेंट्स उनको दिलाएंगे। तो पेरेंट्स पैसा खर्च करने के लिए बहुत सारे पेरेंट्स तैयार होते हैं। मेरे हिसाब से अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं एक प्रीमियम ब्रांड निकालता, जहाँ पे मैं अपनी पैकेजिंग के ऊपर काम करता, अपनी प्रोडक्ट की क्वालिटी के ऊपर काम करता, मैं प्लास्टिक भी ऐसा यूज़ करता जो बच्चों को नुकसान ना देता, और मैं उसको इसी तरीके से मार्केट करता कि ये प्रोडक्ट है, इस तरीके से ये हो रहा है। तो पेरेंट्स आते, पेरेंट्स को दिखता ये एक अच्छा लेवल का प्रोडक्ट है, मेरा इंटीरियर भी अच्छा होना चाहिए जो दुकान है उसका, तभी मैं एक प्रीमियम प्रोडक्ट भेज सकता हूँ। तो पेरेंट्स आते, वो प्रोडक्ट देखते, उनको पैकेजिंग में भी अच्छा दिखता, बच्चे को दिखने में प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगता होगा, यही चाहिए, यही चाहिए, यही चाहिए। और वहाँ पे आप पीछे बता देते कि हमने ऐसी चीज़ें यूज़ करी है जिससे बच्चों को कभी नुकसान नहीं होगा। अगर बच्चे मुंह में डालेंगे तो उनको कोई नुकसान नहीं होगा लॉन्ग टर्म। और आप लोगों को समझा भी सकते हो कि जो एग्जिस्टिंग खिलौने चल रहे हैं उनसे बच्चों को क्या-क्या नुकसान होते हैं। marketing करनी पड़ेगी उस चीज़ के लिए, पूरी पूरी ब्रांड मैसेज क्रिएट करना पड़ेगा। बस टाइम लगेगा, ब्रांड बनना बच्चों का खेल नहीं है कि आज सोचा हफ्ते के बाद बन गए। ठीक है, टाइम लगेगा, एक डेढ़ साल लगेगा, पर आप बहुत अच्छे ब्रांड बन सकते हो। कॉन्टैक्ट lapaas, हमारी टीम आपकी हेल्प कर सकती है।